नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, इस वीडियो में देखने वाले हैं SSC Delhi police constable exam जो आज आपके 14 नवंबर को 2nd shift में कंडक्ट हुआ है। तो इस शिफ्ट में पूछे गए जो 12 से 31 वाली शिफ्ट है, इसमें पूछे गए जीके, साइंस और करंट अफेयर्स के जो 50 सवाल पूछे जाते हैं, लगभग सभी सवाल मिल चुके हैं और आंसर सहित एक्स्ट्रा फैक्ट सहित ये सभी सवाल अपन कवर करने वाले हैं। तो न्यू कैंडिडेट हैं जो इस चैनल से पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर देना, क्योंकि इसी टाइप से एकदम ऑथेंटिक और रियल सवाल, वो भी एक्स्ट्रा फैक्ट सहित लगभग पूरे के पूरे सवाल आपको कम समय में प्रोवाइड कराने की कोशिश रहती है। एफर्ट के लिए लाइक करते हुए स्टार्ट करो आप। तो यहाँ पर pdf फाइल के लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑल शिफ्ट के एक साथ आपको टेलीग्राम चैनल पर pdf फाइल मिल जाएगी कल मॉर्निंग तक। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है या फिर डायरेक्टली टेलीग्राम में सर्च कीजिएगा at the rate trend G K, वहाँ से आप ज्वाइन हो सकते हो। आपके सामने 2nd shift का पहला सवाल, सतनामी आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? सतनामी आंदोलन की शुरुआत गुरु घासीदास ने कब की? 1820 में की सतनामी आंदोलन की शुरुआत, जो कि छत्तीसगढ़ में उस समय, वर्तमान में छत्तीसगढ़ में ये सतनामी आंदोलन की शुरुआत 1820 में गुरु घासीदास जी ने की थी। नेक्स्ट सवाल है, एशियाई खेल पहली बार भारत में कब आयोजित किए गए थे? तो एशियन गेम्स फर्स्ट टाइम भारत में हुए थे 1951 में। आप कहेंगे पहली बार हुए कब थे, एशियन गेम्स की शुरुआत कब हुई थी? शुरुआत 1951 से ही हुई थी और पहला ही गेम 1951 में भारत में हुआ। भारत में कहाँ पर? नई दिल्ली में। इसके बाद एशियाई खेल भारत में कभी हुए हैं क्या? बिल्कुल, 1982 में एक बार और। यहाँ पर आप कहेंगे केवल अब तक दो बार एशियाई गेम्स भारत में आयोजित हो चुके हैं, दोनों ही बार नई दिल्ली में। लेटेस्ट 2022 में एशियन गेम्स हुए हैं, वो कहाँ पर हुए हैं? तो वो हुए हैं चाइना में। कहाँ पर हुए हैं? हांगझाऊ चाइना में, जिसमें मोस्ट वैल्यूबल प्लेयर रहे हैं झांग युफेई और क्विन यांग। 2022 में भारत की रैंक क्या रही? प्रथम रैंक चाइना की रही है, भारत की रही है चौथी रैंक। भारत के 28 गोल्ड, 38 सिल्वर, 41 ब्रॉन्ज, टोटल 107 मेडल थी। नेक्स्ट 2026 में एशियन गेम्स कहाँ पर होंगे? तो ये नगोया जापान में होंगे 2026 में एशियाई खेल। अगला सवाल देखते हैं, प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी मिशन कब लॉन्च किया गया? प्रधानमंत्री आवास योजना का जो अर्बन मिशन है ना, ये 25 जून 2015 को लॉन्च किया गया, जिसका उद्देश्य था जब 2015 में लॉन्च हुआ कि 2022 तक शहरी क्षेत्रों में सभी को आवास उपलब्ध कराना इसका लक्ष्य था। तो 25 जून 2015 को प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन को लॉन्च किया गया। अगला सवाल देखिए, उससे पहले आप सभी को बाल दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं जो आज 14 नवंबर को है। तो इस अवसर पर Testbook की तरफ से बेहतरीन डील है। यदि आप Testbook से नहीं जुड़े हैं, Testbook Pass Pro के बारे में आपको नहीं पता है, तो आपके लिए ये डील बहुत ही इंपॉर्टेंट है। TTGK कूपन कोड यूज़ करते हुए इस डील को आप ग्रैब कर सकते हो।
अब Testbook पास प्रो यानी प्रीवियस ईयर के जितने भी पेपर होते हैं ना, जैसे कि आपने, आप तैयारी कर रहे हो Delhi Police की, इसके अलावा आपका टारगेट है आने वाले एसएससी जीडी एग्जाम्स या फिर रेलवे एग्जाम्स, तो एक बार पास दे लो, जो भी एग्जाम आए आपने उस पास दे लिया तो 700 प्लस एग्जाम्स का मॉक टेस्ट यहाँ पर कवर हो जाएंगे। अभी TTGK के कूपन कोड यूज़ करके दस परसेंटेज एक्स्ट्रा मिल जाएगा। और पास प्रो यानी प्रीवियस ईयर के जितने भी पेपर होते हैं वो मॉक फॉर्म में आप अटैम्प्ट कर सकते हो, उस पर आधारित आपको टेस्ट मिल जाएंगे। तो पचास परसेंटेज तैयारी आपके मॉक टेस्ट से ही कंप्लीट हो पाती है। वहाँ से आपको पता चलता है कौन सा सेक्शन वीक है, समय रहते उसको आप बूस्ट कर सकते हो। अपनी गलतियों को सुधार करते हुए तैयारी करेंगे तो बाकायदा आपकी रैंक आएगी। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेकआउट कर सकते हो। सवाल है, निष्ठा योजना दुनिया का सबसे बड़ा ये क्षमता निर्माण शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम है, तो इसे 2019-20 में किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? तो निष्ठा योजना को मंत्रालय शिक्षा मिनिस्ट्री ने, ठीक है, ये स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग द्वारा लॉन्च किया गया। निष्ठा की फुल फॉर्म है national initiative for school head and teachers holistic advancement, यानी यहाँ पर स्कूल्स के प्रमुख और टीचर्स को प्रशिक्षण देना इसका उद्देश्य है निष्ठा योजना का, जिससे गुणवत्तापूर्ण शिक्षा है वो दी जा सके। शिक्षा शास्त्र, बाल विकास, इस विषयों में उनको ट्रेनिंग दी जाएगी। आर्टिकल उनतालीस ए किससे संबंधित है? आर्टिकल उनतालीस ए का पूछा है तो ये न्यायपालिका का आर्टिकल एक तरीके से भारत के संविधान का अनुच्छेद उनतालीस ए समाज के गरीब और कमजोर वर्ग को फ्री विधिक सहायता प्रदान करता है। कानूनी सहायता जो एफोर्ड नहीं कर सकते हो उसके लिए गवर्नमेंट उनतालीस ए के तहत उन्हें फ्री विधिक सहायता या फिर कानूनी सहायता मुहैया कराता है। किसने कहा कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा? ये जीवन है, बाल गंगाधर तिलक ने कहा था इस प्रकार की स्वतंत्रता या फिर स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है। आर्टिकल बयालीस है, तो ये प्रसूति सहायता से संबंधित पूछा था कौन सा आर्टिकल है, तो आप कहेंगे आर्टिकल बयालीस है प्रसूति सहायता से संबंधित। प्रेगनेंसी के केस में जो राजकीय कर्मचारी हैं उनको अवकाश मिलता है, वो सभी प्रसूति सहायता के अंतर्गत आता है। संसदीय प्रणाली किस देश से ली गई है? संसदीय प्रणाली तो ब्रिटेन के संविधान से अडॉप्ट की गई है संसदीय शासन प्रणाली। और संसदीय प्रणाली एक तरीके से ब्रिटेन ही इसका जन्म जननी माना जाता है संसदीय लोकतांत्रिक प्रणालियों का, ब्रिटिश संसदीय प्रणाली को। कौन सी चट्टानें जल निकायों के भीतर पृथ्वी की सतह पर सामग्री पर जमाव और उसके बाद सीमेंटीकरण के माध्यम से बनती है? एक तरीके से अवसादी चट्टान कैसे बनती है उसका आपको डेफिनेशन दे रखा था। अवसादी चट्टान अपक्षय और अपरदन के विभिन्न साधनों के द्वारा मौलिक चट्टानों के विघटन, वियोजन, टूटने से वो चट्टानें परिवहन होकर उसका जमाव हो जाता है, फिर वो जम जाती है तो अवसाद के रूप में निर्मित शैल होती है जो कि पृथ्वी के जस्ट ऊपर होती है, बाकी जो आग्नेय वगैरह बनती है वो नीचे बनती है। अवसादी चट्टान के अंतर्गत कौन से उदाहरण आ जाते हैं? तो इसमें बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, स्लेट, नमक की चट्टान, सेलखड़ी और जितने भी आपको खनिज तेल है, लोह अयस्क, कोयला वगैरह है ना, ये अवसादी चट्टानों में ही पाए जाते हैं। इसके अतिरिक्त फर्स्ट सेट में भी पूछा गया था आग्नेय चट्टान के उदाहरण से, तो यहाँ पर आपको सभी तीनों चट्टानों का उदाहरण भी पता होना चाहिए और ये कैसे बनती है उसके बारे में भी बेसिक जानकारी होनी चाहिए।
आग्नेय चट्टान है, इसका निर्माण होता है ज्वालामुखी से निकले मैग्मा या लावा। तो मैग्मा या लावा जब ठंडा हो जाता है तो ठोस अवस्था से प्राप्त होता है ये आग्नेय चट्टान। उसके पिंड भी बन जाते हैं ठोस अवस्था में। आग्नेय चट्टानी पिंड जैसे बैथोलिथ क्या है, आग्नेय चट्टानी पिंड है, फाइकोलिथ है, डाइक है, लेथोलिथ है, ये सभी आग्नेय चट्टानी पिंड है। इस प्रकार का एक सवाल है ग्रुप डी में टीसीएस ने पूछा था। चट्टानों का निर्माण जो अग्नि चट्टान होती है ना, उसके उदाहरण में आपकी granite, basalt, diorite, gabbro, pegmatite, ये सभी अग्नि चट्टान के उदाहरण हैं। और अब बात करें यहाँ पर कायांतरित चट्टान जो रूपांतरित हो रही है, ताप, दाब और रासायनिक क्रियाओं के कारण आग्नेय और अवसादित चट्टान आगे रूपांतरित हो रही है, तो वो है कायांतरित। कायांतरित के अंतर्गत जैसे आग्नेय में आपकी ग्रेनाइट आग्नेय थी वो बन गई नीस, बेसाल्ट आग्नेय थी वो बन गई सिस्ट, ये सिस्ट है, नीस है, ये क्या है, कायांतरित चट्टान है। अवसादी की बात करो तो बलुआ पत्थर अवसादी है तो उससे बन गया क्वार्ट्जाइट है, चूना पत्थर से बन गया संगमरमर है, ये अवसादी से रूपांतरण हुआ है। पानीपत का प्रथम युद्ध किनके मध्य हुआ? पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ है बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य। इसमें लोदी की हार हुई 21 अप्रैल 1526 को पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। सेकेंड पानीपत का वार हुआ था 1556 में। एक तरफ थे बैरम खान जो अकबर का सेनापति, सेकंड सामने थे हेमू जो आदिल शाह सूर का सेनापति था। इनके मध्य अकबर के जनरलों खान जमान प्रथम और बैरम खान के लिए एक निर्णायक यहाँ पर जीत हुई बैरम खान की। पानीपत का थर्ड वार 1761 को 14 जनवरी को हुआ मराठा और अहमद शाह अब्दाली के मध्य, जिसमें अहमद शाह दुरानी या फिर अब्दाली हैं वो जीत गए थे। आरबीआई की स्थापना कब हुई? 1 अप्रैल 1935 को हुई है। आरबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई महाराष्ट्र में है। आरबीआई का मूल मुख्यालय कोलकाता में था। उन्नीस सौ सैंतीस में से शहीद भगत सिंह मार्ग मुंबई में स्थानांतरित किया गया, पहले कोलकाता में था। ये वित्त मंत्रालय के अंतर्गत आता है आरबीआई। आरबीआई एक्ट है 1934 का और इसका राष्ट्रीयकरण सबसे पहले हुआ था 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। आरबीआई को बैंकों का बैंक या फिर control of controller of credit, विदेशी मुद्रा का संरक्षक भी कहा जाता है। आरबीआई से एक प्रीवियस टीसीएस एग्जाम में सवाल पूछा गया था, भारतीय रिजर्व बैंक है ये किस नाम से, तो इसे मिंट स्ट्रीट के नाम से भी जाना जाता था। मिंट स्ट्रीट जो चेन्नई तमिलनाडु में है। करेंसी बिल्डिंग है ना, ये पश्चिम बंगाल में कोलकाता के बीबीडी बाग में उन्नीसवीं सदी की प्रारंभिक इमारत है। इस इमारत में अपना ऑफिस हुआ करता था 1935 से सैंतीस के मध्य आरबीआई का यहीं पर। नेक्स्ट अपन देखते हैं यहाँ पर आरबीआई के जो 25वें गवर्नर है ना वो कौन है? शक्तिकांत दास। पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या है? तो पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य है तीव्र आर्थिक विकास और इसमें गरीबी उन्मूलन व आय वृद्धि शामिल था। अलग अलग जो पंचवर्षीय योजना है उनका अलग अलग टारगेट दिया गया था। जैसे प्रथम थी आर्थिक विकास, दूसरी थी तेजी से औद्योगिकरण, उद्योगों से संबंधित सेकंड थी, तीसरी कृषि विकास से वृद्धि से थी, चौथी विकास स्थिरता और आत्मनिर्भरता, पांचवी रोजगार और गरीबी उन्मूलन, छठी थी आर्थिक मुक्ति, सातवीं पंचवर्षीय योजना प्रौद्योगिकी के उपयोग के माध्यम से औद्योगिक उत्पादन है, तो टेक्नोलॉजी से बेस पर सातवीं थी, आठवीं थी उद्योगों का आधुनिकीकरण, नौवीं थी गरीबी उन्मूलन, दसवीं थी समावेशी विकास समान विकास, ग्यारहवीं तेज और अधिक समावेशी और बारहवीं थी तेज अधिक समावेशी के साथ में सतत विकास।
नेक्स्ट सवाल है, किस बजट में वित्त मंत्री ने एक दोहरी विनिमय दर जो L E R M S उदारीकृत विनिमय दर प्रबंधन प्रणाली की घोषणा की? ये एक तरीके से दोहरी विनिमय दर थी, यानी डबल एक्सचेंज रेट है, दो टाइप से एक्सचेंज रेट है वो लागू हो रही थी। तो ये उन्नीस सौ बानवे में एक तरीके से मार्च उन्नीस सौ बानवे में उदारीकृत विनिमय दर प्रबंधन प्रणाली है वो दोहरी विनिमय दरें इसमें शामिल की गई थी। इसको सिफारिश की थी सी रंगराजन समिति ने। चंद्रगुप्त किसे हराकर मौर्य राजा बना? तो चंद्रगुप्त ने मौर्य वंश की स्थापना की थी, वो दोस्तों नंद वंश के अंतिम शासक धनानंद के युद्ध में हराया और मौर्य वंश की स्थापना की 321 ईसा पूर्व में। पूना पैक्ट किनके मध्य हुआ? पूना समझौता हुआ है भीमराव अंबेडकर जी और महात्मा गांधी जी के मध्य। कब हुआ है? तो ये हुआ है 24 सितंबर 1932 को। कहाँ पर हुआ है? पुणे के यरोदा सेंट्रल जेल में हुआ है 24 सितंबर 1932 को पूना पैक्ट भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी जी के मध्य। समझौते में दलित वर्ग के लिए पृथक निर्वाचक मंडल को समाप्त कर दिया गया और दलित वर्गों के लिए आरक्षित सीटों की संख्या है वो प्रांतीय विधानसभाओं में इकहत्तर से बढ़ाकर एक सौ सैंतालीस और केंद्रीय विधायिका में कुल सीटों की अट्ठारह फीसदी कर दी गई। तो ये 24 सितंबर 1932 को भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी जी के मध्य पुणे की यरोदा सेंट्रल जेल में हुआ था एग्रीमेंट। नेक्स्ट अपना है सहस्त्र बाहु मंदिर कहाँ पर है? तो इसे सहस्त्र बाहु टेम्पल भी कहा जाता है या फिर इसे हरिसदनम मंदिर भी कहते हैं। ये ग्वालियर मध्य प्रदेश में है। ये विष्णु के पद्मनाभ के रूप को समर्पित मंदिर है जो एक हज़ार तिरानवे में कच्छ पगड़ाट वंश के राजा महिपाल ने बनाया था। भजन सोपारी का संबंध किस घराने से है? भजन सोपारी है सूफियाना घराने से, संतूर वादक है। सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? तो ये जो भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य है ना, ये लिया गया है मुंडक उपनिषद से। काला सागर कहाँ स्थित है? काला सागर कौन से महासागर में है? तो ये अटलांटिक महासागर में। काला सागर कहाँ पर है? अटलांटिक महासागर। अगला सवाल है, आईपीएल 2023 विजेता टीम कौन सी रही है? तो चेन्नई सुपर किंग रही है विजेता, पांचवा टाइटल अपने नाम किया है। उप विजेता जीटी गुजरात टाइटंस रही है। सबसे अधिक रन जिसको ऑरेंज कैप दी जाती है वो शुभमन गिल और सबसे अधिक विकेट जिन्हें पर्पल कैप मिलती है वो मोहम्मद शमी रहे हैं। मोस्ट सक्सेसफुल टीम आईपीएल की अब तक की है वो आपकी चेन्नई सुपर किंग्स और मुंबई इंडियंस दोनों के पांच पांच टाइटल हो चुके हैं। Emerging player of the season IPL 2023 में रही यशस्वी जायसवाल। अब देखते हैं डब्ल्यूपीएल 2023, तो वुमेन प्रीमियर लीग 2023 में विजेता रही है मुंबई इंडियंस और उप विजेता रही है दिल्ली कैपिटल्स और इसमें प्लेयर ऑफ द सीरीज रही है हैली मैथ्यूज जो मुंबई इंडियंस की प्लेयर हैं। भारत में कितने फीसदी आबादी के लिए कृषि आजीविका का प्राथमिक स्रोत है? कृषि खेती आजीविका का प्राथमिक स्रोत है भारत में अट्ठावन फीसदी आबादी के लिए। अब भारत में कृषि का योगदान कितना है? जीवीए में बात करूं तो जीवीए में जो कृषि का योगदान है वो सोलह पॉइंट पाँच फीसदी है। उन्नीस सौ पचास इक्यावन में जीडीपी में कृषि का योगदान लगभग बावन फीसदी के आसपास था, अभी बीस से भी कम हो गया है दो हज़ार बाईस तेईस में। मौलिक अधिकार कौन से देश से? यूएसए से लिए गए हैं। तो भारत के यहाँ पर जो भी संविधान से स्रोत लिए गए हैं और देशों से, वो आपको पहले सेट में भी बता दिया था, तो ये आप दोबारा यहाँ से रिवाइज कर सकते हो, बार बार रिपीट हो रहे हैं।
अब बात करें अनुच्छेद 110 किससे संबंधित है। आर्टिकल 110 है संविधान में धन विधेयक की परिभाषा आर्टिकल 110 में दी गई है और ये धन विधेयक लोकसभा में पारित होने के उपरांत राज्यसभा के विचार विमर्श के लिए आगे भेजा जाता है। राज्यसभा में 14 दिन के अंदर उसे स्वीकृति देनी होती राज्यसभा को, अन्यथा इसे राज्यसभा द्वारा पारित मान लिया जाता है। तो लोकसभा में एक तरीके से धन विधेयक है वो रहता है। संविधान के सत्तरवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे किससे संबंधित है, ये इंपॉर्टेंट है। सत्तरवां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट उन्नीस सौ बानवे में हुआ। इस अमेंडमेंट में पुदुचेरी और दिल्ली की विधायकों के सदस्यों को शामिल करने का प्रावधान किया गया राष्ट्रपति चुनाव में। इससे पहले क्या प्रावधान था? राष्ट्रपति के चुनाव में अनुच्छेद चौवन कहता है, निर्वाचक मंडल बताता है कि राष्ट्रपति को कौन वोट करता है। इसमें केवल संसद के निर्वाचित सदस्य और राज्यों की विधानसभाएं शामिल थी। यहाँ पर राज्यों की विधानसभाएं थी, यानी एमपी और एमएलए जो निर्वाचित हैं वो वोटिंग कर सकते थे, यूटी इसमें शामिल नहीं थी। लेकिन एक अमेंडमेंट हुआ सत्तरवां उन्नीस सौ बानवे में, इसके तहत यूटी में पुदुचेरी और दिल्ली की जो विधानमंडल है वहाँ पर जो सदस्य है एमएलए वो भी वोट कर सकते हैं इसके तहत उन्नीस सौ बानवे के संशोधन में। और पहली बार उन्नीस सौ बानवे के राष्ट्रपति चुनाव में यहाँ पर सदस्यों ने वोटिंग की थी, संघ शासित प्रदेशों के सदस्यों ने। नेक्स्ट यहाँ पर शिल्पाधिकारम नाटक मूल रूप से किस भाषा में लिखा गया था? तो शिल्पाधिकारम नाटक है ये तमिल भाषा में लिखा गया। एक तरीके से तमिल का सबसे प्रारंभिक महाकाव्य कविता है शिल्पाधिकारम। ये पांचवी छठी शताब्दी में प्रिंस इलंको आदिकल के द्वारा लिखी गई थी। 2011 की जनगणना के अनुसार सेकंड और थर्ड सर्वाधिक जनसंख्या किस राज्य की है? हाईएस्ट है दोस्तों उत्तर प्रदेश की, सेकंड महाराष्ट्र की, थर्ड बिहार की। तो महाराष्ट्र बिहार करेक्ट हो जाएगा, उसके बाद पश्चिम बंगाल की। तो हाईएस्ट पॉपुलेशन में उत्तर प्रदेश के बाद ध्यान रखना महाराष्ट्र है, फिर बिहार है, फिर पश्चिम बंगाल है। ठीक है, उत्तर प्रदेश, फिर महाराष्ट्र, बिहार, पश्चिम बंगाल। सबसे कम जनसंख्या किसकी है? तो वो है दोस्तों सिक्किम की। हाईएस्ट पॉपुलेशन उत्तर प्रदेश है और सबसे कम है वो सिक्किम की है। सिक्किम के बाद कम है मिजोरम की। ठीक है, सिक्किम के बाद मिजोरम की है, फिर अरुणाचल प्रदेश की है, फिर गोवा है। आपको पूछ ले किस केंद्र शासित प्रदेश की पॉपुलेशन सबसे कम है, तो वो लक्षद्वीप की है, और हाईएस्ट किस केंद्र शासित प्रदेश की, वो दिल्ली की है। तो आप देख सकते हो क्रम वाइज कौन से केंद्र शासित प्रदेश की कितनी क्या पॉपुलेशन। लक्षद्वीप की सबसे कम, फिर दमन दीव, उसके बाद लद्दाख, हाईएस्ट दिल्ली, उसके बाद जम्मू कश्मीर, पुदुचेरी, चंडीगढ़, ये शामिल है। सबसे अधिक जनसंख्या वाले दस देशों की बात करूँ तो इंडिया के बाद आता है चाइना। चाइना के अभी चेंज हो गया, पहले चाइना था, अभी यूएन रिपोर्ट बताती है कि इंडिया टॉप किया है यानी जनसंख्या के मामले में। यूएसए थर्ड स्थान पर, चौथे स्थान पर इंडोनेशिया, पांचवें पर पाकिस्तान है, छठे पर ब्राजील। अगला सवाल है, बेगमपुरी मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? बेगमपुरी मस्जिद का निर्माण करवाया था मोहम्मद तुगलक ने। बेगमपुरी मस्जिद ये दिल्ली में दुनिया का अभ्यारण्य को जहांपनाह के लिए प्राथमिक मस्जिद के रूप में बनाया गया। फिरोज शाह के प्रधानमंत्री नाम है मुकबाल खान के बेटे खान ए जहां, तो खान ए जहां ने इसका निर्माण कराया मोहम्मद तुगलक के काल में। गंगा की सहायक नदी इन्हीं में से कोई एक पूछा है, यमुना, रामगंगा, सरयू, गंडक, कोसी, महानदी, सोन, तमसा।
ओजोन का आणविक द्रव्यमान कितना होता है? तो ओजोन में आपको पता है ओ थ्री रहता है। ओ ऑक्सीजन का द्रव्यमान 16 है तो तीन का कितना हो जाएगा? 48 हो जाएगा ग्राम पर मोल, यानी एक मोल में 48 ग्राम। मुखोटा नृत्य कहाँ का है? तो ये अरुणाचल प्रदेश का है मुखोटा नृत्य। लघु संविधान किस संशोधन को कहा जाता है? बयालीसवें संविधान संशोधन को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है। कजरी लोक नृत्य किस राज्य से संबंधित है? कजरी है उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य। भारतीय ओलंपिक संघ के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? भारतीय ओलंपिक संघ प्रथम अध्यक्ष थे दो, दोस्तों सर दोराबजी टाटा। कौन? संस्थापक अध्यक्ष सर दोराबजी टाटा और सचिव थे प्रथम डॉक्टर ए जी नोहरैन। और इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की स्थापना हुई थी 1927 में। वर्तमान अध्यक्ष है पीटी उषा। वर्तमान में आईओए के अध्यक्ष पीटी उषा है। सवाल आपको पूछ लें, जैसे कि जो नेशनल गेम्स अभी सैंतीस में गोवा में हुए हैं ना नेशनल गेम्स, इसी प्रकार से पहला नेशनल गेम्स नाम से शुरुआत हुई है वो 1940 में। वैसे इससे पहले उन्नीस सौ सत्ताईस चौबीस में हो गया था लाहौर में, उसका नाम दूसरा था, ओलंपिक गेम्स ऑफ इंडिया करके था। और यहाँ पर 1940 में नाम चेंज किया गया और बॉम्बे में पहला राष्ट्रीय खेल हुआ, ठीक है। मयूर नृत्य किस नृत्य को कहा जाता है? मयूर नृत्य एक तो उत्तर प्रदेश में भी किया जाता है, लेकिन ओवरऑल बात करूं एक साउथ का नृत्य है केरल तमिलनाडु का मयलाटम। तो मयलाटम नृत्य में मोर नृत्य के नाम से भी इसे जानते हैं। और बाकी यहाँ पर उत्तर प्रदेश का नृत्य भी है मयूर, रासलीला, ख्याल वगैरह। फीफा वर्ल्ड कप कितने वर्षों में होता है? तो चार वर्ष के अंतराल में होता है। प्रथम फीफा वर्ल्ड कप उरुग्वे में 1930 में हुआ, जिसमें उरुग्वे चैंपियन रहा। लेटेस्ट 2022 में कतर में हुआ है फीफा वर्ल्ड कप, जिसमें अर्जेंटीना चैंपियन रही है। नेक्स्ट 2026 में चार साल बाद कनाडा, मैक्सिको और यूएस, इन तीन जगह पर होगा। कनाडा में होगा, यूएस में होगा, मैक्सिको में होगा, ठीक है। 2030 में उसके बाद होगा मोरक्को, पुर्तगाल और स्पेन में, और 34 में होगा सऊदी अरब। तो 34 तक फिक्स हो चुके हैं फीफा। धोलावीरा को कितने भागों में बांटा गया है? धोलावीरा में तीन भाग, एक तो दुर्ग वाला भाग है, एक मध्य शहर है और एक निचला शहर है। तो यहाँ पर धोलावीरा के तीन प्रभाग भाग हैं। हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को राज्यपाल की अनुपस्थिति में कौन शपथ दिलाएगा? मुख्य न्यायाधीश को राज्यपाल दिलाते हैं शपथ। यदि राज्यपाल नहीं हो तो उनके द्वारा नियुक्त कोई व्यक्ति है जो उनको शपथ दिला सकता है, जो वो राज्यपाल नियुक्त करेंगे। और राष्ट्रपति भारत के मुख्य न्यायाधीश या उनके अनुपस्थिति में सर्वोच्च न्यायालय के वरिष्ठ न्यायाधीश द्वारा शपथ ग्रहण करते हैं। राष्ट्रपति हैं, वैसे शपथ मुख्य न्यायाधीश दिलाते हैं सुप्रीम कोर्ट के, वो नहीं हो तो कोई भी सुप्रीम कोर्ट का जज, वरिष्ठ जज है, वो दिला सकते हैं। और जो हाईकोर्ट में मुख्य न्यायाधीश को शपथ दिलाते हैं राज्यपाल, वो आर्टिकल 219 में उसका प्रावधान है। नेक्स्ट सवाल, हाल ही में सबसे बड़ा पादप कौन सा खोजा गया? तो अभी एक जुलाई जून में शायद 2022 में ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी तट पर एक पादप खोजा गया जिसका नाम है पोसिडोनिया ऑस्ट्रेलिस, जो 180 किलोमीटर लंबा समुद्री घास है, समुद्र के अंदर फैला हुआ, जो एक ही बीज से उत्पन्न हुआ है। 180 किलोमीटर की लंबाई में समुद्र में खोजा गया ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी तट पर। इसका नाम रखा गया पोसिडोनिया ऑस्ट्रेलिस, ठीक है। लिब्रो किस खेल से संबंधित है? लिब्रो है ये आपके वॉलीबॉल का टर्म है।
रबी की फसल कौन सी है? रबी में आपके आलू है, गेहूं, जौ, मसूर, चना, अलसी, मटर, तारामीरा, सरसों, कुसुम, तोरिया, ये रबी की फसलें हैं। रबी की फसलें यानी सर्दियों की फसलें जो कि अक्टूबर नवंबर में बोते हैं, अभी इसका सीजन है और इस फसलों की कटाई फरवरी और मार्च महीने में की जाती है। ये फसलें लौटते मानसून या पूर्वोत्तर मानसून के मौसम के दौरान बोई जाती हैं। इस फसलों के लिए कम तापमान की आवश्यकता होती है। ज़्यादातर पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर में, उत्तराखंड में यहाँ पर होती है रबी की फसलें। खरीफ की फसलों के उदाहरण हैं जो कि आप जून जुलाई में बोते हो और अभी अक्टूबर के आसपास काट लिए। खरीफ की फसलों के उदाहरण में मक्का आ जाएगा, चावल आ जाएगा जिसे धान बोलते हैं, ज्वार, रागी, मूंगफली, बाजरा, मूंग, उड़द, गन्ना, सोयाबीन, तिल, जूट, सूरजमुखी, सन, नाइजर फीड, नाइजर सीड, कपास, तुअर, कुल्थी, ये सभी हैं खरीफ की फसलें। 2022 में भरतनाट्यम के लिए किसे पद्मश्री पुरस्कार मिला? अब भरतनाट्यम का एक रूप है जिसका नाम है सदीर। दासीअट्टम से पहले भरतनाट्यम को कहा जाता था। तो इस सदीर रूप के आर्टिस्ट है, नाम है आर मुथु कन्माल। तो आर मुथु कमाल है, इनको मिला है पद्मश्री 2022। और भरतनाट्यम के एक कलाकार है कल्याण सुंदरम पिल्लई, इनको 2023 में पद्मश्री दिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट अपन देखते हैं 2024 में समर ओलंपिक किस देश में होगा? 2024 में पेरिस में होगा, 20 में टोक्यो में हुआ, 28 में होगा लॉस एंजल्स में, 32 में होगा ब्रिस्बेन में। विंटर ओलंपिक की बात करें 2018 में हुआ है प्योंगचांग में, 22 में बीजिंग में होगा, 26 में मिलन और कोर्शिना में होगा 2026 में विंटर ओलंपिक। नेक्स्ट वाला है राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद के बीच संसार की मुख्य कड़ी। तो राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट और मिनिस्टर्स के मध्य कम्युनिकेशन की जो मुख्य कड़ी है, चैनल है, उसके रूप में कार्य करते हैं प्रधानमंत्री और मंत्रिमंडल द्वारा लिए गए निर्णयों से राष्ट्रपति को अवगत कराते हैं प्रधानमंत्री। नेक्स्ट अपना है एलोरा में कितनी गुफाएं हैं? अजंता एलोरा की जो महाराष्ट्र औरंगाबाद में गुफाएं हैं ना, तो इसमें एलोरा में टोटल चौंतीस गुफाएं हैं और अजंता में उनतीस गुफाएं हैं। अजंता twenty nine, Ellora thirty four. Ajanta में जो उनतीस गुफाएं हैं वो सभी बौद्ध गुफाएं हैं। अजंता में बौद्ध गुफाएं हैं और एलोरा में है सबसे अधिक ब्राह्मण है, सत्रह गुफाएं ब्राह्मण हैं, बारह बौद्ध हैं और पांच जैन धर्म। तीनों धर्मों की गुफाएं हैं, सत्रह बारह पाँच, बारह और पाँच कितने होते हैं? सत्रह। तो सत्रह ब्राह्मण, बारह बौद्ध, पाँच जैन धर्म। ठीक है, नेक्स्ट अपना है मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई है? तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ छह में तीस दिसंबर को हुई है, बांग्लादेश ढाका में नवाब ख्वाजा सलीमुल्लाह के द्वारा। झाली नृत्य किस राज्य से है? झाली नृत्य हिमाचल प्रदेश का। झोरा, झाली, छरई, धामन, छापेली, महासुर, नट्टी, डांगी, ये हिमाचल प्रदेश के फोक डांसेज हैं। कौन फास्टिंग फिस्टिंग पुस्तक के लेखक है? फास्टिंग फिस्टिंग अनीता देसाई की पुस्तक है। उन्नीस सौ निन्यानवे में बुकर प्राइज के लिए नामित किया गया अनीता देसाई की पुस्तक फास्टिंग फिस्टिंग। नेक्स्ट है विटामिन बी वन से संबंधित एक सवाल था जिसका रासायनिक नाम थायमिन है। बी वन की कमी से बेरीबेरी रोग हो जाता है, एक तरीके से कुपोषणजन्य रोग है। विटामिन बी वन है, ये रेड ब्लड सेल्स के उत्पादन में मुख्य भूमिका निभाता है। बांग्लादेश का स्वतंत्रता आंदोलन या फिर संग्राम है उन्नीस सौ इकहत्तर का संग्राम, जिसे मुक्ति संग्राम कहते हैं, छब्बीस मार्च से छब्बीस सोलह दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर तक चला। तो यहाँ पर ऐतिहासिक जीत हुई बांग्लादेश की पाकिस्तान के विरुद्ध। सोलह दिसंबर को इस जीत को विजय दिवस के रूप में मनाते हैं।
उनचासवां जी सेवन समिट कहाँ पर हुआ? ये हिरोशिमा जापान में हुआ है। एक सवाल यहाँ पर कुछ सवाल मिक्स हो गए होंगे, रीजनिंग के इससे ज़्यादा दिख रहे हैं, बाकी आपको लगता है एक दो सवाल हैं, थोड़ा संशोधन है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। एससीओ में कौन सा नया देश शामिल हुआ है? एससीओ में बात करें तो अभी जुलाई 2023 में ईरान को ऐड किया गया है। ये समिट जो हेड ऑफ स्टेट की हुई है 2023 में भारत में हुई है वर्चुअल रूप से, जिसमें ईरान को ऐड किया गया है नवा देश के रूप में। सदस्य देश एससीओ में है कितने? तो नौ हो चुके हैं, China, India, Iran, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Pakistan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan. 15 जून 2001 को इसका, इसका गठन हुआ है। इसकी हेड ऑफ गवर्नमेंट समिट 2023 में ये हुई है बिश्केक किर्गिस्तान में, और हेड ऑफ स्टेट समिट हुई है 2023 में वर्चुअल रूप से भारत में। तो इस टाइप से ये सवाल पूछे गए हैं सभी जीके करंट अफेयर साइंस के सवाल 2nd Shift के हैं। एक्स्ट्रा फैक्ट सहित pdf फाइल आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, तो न्यू कैंडिडेट टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और यदि आप Test Series से जुड़ना चाहते हैं तो Testbook का बेहतरीन डील चल रही है, TTGK कूपन कोड यूज़ करके आज ही जुड़ जाइएगा। धन्यवाद।